नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल technical bhatnagar में। हमारी ब्लॉगर की सीरीज चल रही है और उसमें मैंने अभी तीन या चार वीडियोस बना दिए हैं। जैसे कि आप देख रहे हो कि सरकारी नौकरी की ब्लॉगर की थीम भी मैंने प्रोवाइड कराई है आपको। साथ साथ आपको ट्रैफिक कैसे लेके आना है लो कीवर्ड्स पर वो भी बताया मैंने, बैकलिंक का भी बताया और साथ साथ आपको दो मैंने यूट्यूब अपडेट्स भी दी। ये हमारा चलता रहेगा, लेकिन हम साइड में कुछ नई चीज़ें स्टार्ट कर रहे हैं हम इस चैनल पर, जैसे कि आधार कार्ड ऑनलाइन कैसे डाउनलोड करना है, voter id kaise download करनी है, मॉडिफिकेशंस कैसे करनी है, ये सारी चीज़ें मैं आज आपको बताऊंगा। तो मैं हूं अभिषेक, आप देख रहे हैं technical bhatnagar. चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा, जिससे आने वाले सारे नोटिफिकेशन आपको मिल जाएँ। साथ साथ मुझे कमेंट करके बताइएगा कि कब मैं ऑनलाइन आऊँ, जिससे आपकी बातें भी मैं सुन पाऊँ और आपसे गुफ्तगू कर पाऊँ। तो आप मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो बेसिकली आपको कुछ करना नहीं होता, आपको दो वेबसाइट हैं उन पर रजिस्टर कर सकते हो आप, नहीं तो एक वेबसाइट पे भी रजिस्टर करोगे तो चल जाएगा। राष्ट्रीय मतदाता सेवा पोर्टल के नाम से एक वेबसाइट आती है, N V S P dot in, link description में मैं दे दूँगा। इस पर आपको अपना रजिस्ट्रेशन करना होता है। एक बार मैं आपको रजिस्ट्रेशन पेज दिखा देता हूँ। इसमें एक बात का और ध्यान रखिएगा, जिन्होंने नवंबर 2020 के बाद रजिस्टर किए हैं अपने voter id card, अभी फ़िलहाल जो है उन्हीं के डाउनलोड हो रहे हैं। जो लोग पुराने हैं उनके डाउनलोड अभी नहीं हो रहे हैं, क्योंकि डेटाबेस अभी उस तरह से मेंटेन नहीं हो पाई है। आगे जाके आपको voter id card का फ़ोटो चेंज करने के ऑप्शन भी आपको मिल जाएंगे। तो अगर हम देखें इसका जो फॉर्म है वो बहुत सिंपल है। आपको अपना मोबाइल फ़ोन यहाँ पर डालना है, मोबाइल फ़ोन नंबर आपने यहाँ डालना है, आपने ये कैप्चा जो आप देख रहे हो इसको आपने भरना है। साथ साथ E P I C number, वो नंबर होता है जो आपका voter id का नंबर होता है, वो आपने डालना है। यहाँ पर दूसरा ऑप्शन है कि I don't have E P I C number, तो अगर आपके पास नहीं है, आपने जस्ट अप्लाई किया है तो आप इसको क्लिक करेंगे। उसके बाद E P I C number भरने के बाद आपको ईमेल और पासवर्ड आपने यहाँ पर डालना है, कंफर्म करना है और रजिस्टर करना है। पासवर्ड का बनाने का कुछ पैटर्न है वो देख लीजिए। छः कैरेक्टर लॉन्ग होना चाहिए, ज़ीरो से नाइन उसमें एक वर्ड आना चाहिए, एक डिजिट आनी चाहिए और आपका एक स्पेशल कैरेक्टर होना चाहिए, जैसे एट द रेट लगा दिया, डॉलर लगा दिया, इस तरीके के जो हमारे पास स्पेशल कैरेक्टर्स होते हैं वो, और एक आपका लेटर अपर केस में ज़रूर होना चाहिए। तो बहुत सिंपल प्रोसेस है, इसमें ज़्यादा कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। मैंने ऑलरेडी इस पर अकाउंट बना लिया था, जिससे ज़्यादा समय जो है खर्च ना हो। आपने लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद जैसे मैंने पहले ही सब कुछ डाला हुआ है यहाँ पे बना के, और इसका जो कैप्चा है वो मैं भर देता हूँ और यहाँ पे लॉगिन कर देता हूँ। लॉगिन करने के बाद आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पर खुल जाते हैं, जैसे कि आपको नया एनरोलमेंट करना है, करेक्शन करनी है पर्सनल डिटेल में, तो आप सेल्फ भी करना चाहते हैं तो सेल्फ भी कर दीजिए। नेक्स्ट पे जाइए और नेक्स्ट पे जाने के बाद आपका जो राज्य है, आपका जो आ, सिटी है, जैसे यहाँ मैं मुरादाबाद में रहता हूँ तो यहाँ पर आप मुरादाबाद में जाके कर सकते हैं। आपका नाम क्या है, आपका ये सारी चीज़ें जो हैं आ जाती हैं। आप क्या करना चाहते हैं, आप अपना फ़ोटो या जन्म तारीख को चेंज करना चाहते हैं तो मैं यहाँ पर जन्म तारीख को चेंज करना अगर चाहता हूँ तो मैं यहाँ कर सकता हूँ। और ये सारी चीज़ें जो हैं वो अवेलेबल हैं। आपको अपना आयु का प्रमाण पत्र यहाँ पर देना पड़ेगा और दस्तावेज़ का प्रकार आपको देना पड़ेगा कि आपने क्या दिया है। आयु का प्रमाण पत्र में आप टेंथ की मार्कशीट जो है वो लगा सकते हो, ये बात ध्यान रखना। आप आधार कार्ड भी लगा सकते हो, ड्राइविंग लाइसेंस भी लगा सकते हो, पासपोर्ट भी लगा सकते हो, क्लास टेंथ का C B I state governments का भी यहाँ आप यहाँ पर लगा सकते हो। यहाँ पर मोबाइल नंबर वगैरह भी आप दे सकते हो और अपना जो स्थान है डिक्लेरेशन करके आपने सबमिट कर देना है। कोई ज़्यादा इसमें प्रॉब्लम नहीं है, कोई दिक्कत हो तो आप मेरे से पूछ लेना, मैं आपको बता दूंगा। तो यहाँ पर आप फ़ोटो, फ़ोटो पहचान पत्र संख्या, पता, संबंध, संबंधी का प्रकार, आयु, आयु तो खैर आपकी जन्म तारीख से आ जाएगी। आपने अगर पता चेंज किया तो आप पता भी यहाँ पर चेंज कर सकते हो, आप अपना सेक्स भी चेंज कर सकते हो। ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर कर सकते हो, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात यहाँ पर नहीं है। आप हिंदी, इंग्लिश और कई सारी भाषाओं में ये आता है, इसको आप देख सकते हो। फॉर्म एट यहाँ पर भरना होता है, ये फॉर्म एट है। इसके साथ साथ बैक आते हैं दोबारा से, और एक बार मैं फिर से बैक आ जाता हूँ पूरा, यहाँ डैशबोर्ड पे क्लिक कर देता हूँ। डैशबोर्ड पे आ गया मैं और मैंने यहाँ पर कुछ भी नहीं किया। ये मेरी प्रोफाइल बनी हुई है यहाँ पर, एंड प्रोफाइल में मैंने यहाँ गया मैं, और अगर मुझे E I C E P C I C download यहाँ पर करना है तो मैं यहाँ से डाउनलोड कर सकता हूँ। लेकिन ध्यान रखिएगा जो मैंने आपको बताया, जैसे कि आप ऊपर पढ़ भी पा रहे हो कि जिन्होंने नवंबर 2020 के बाद अप्लाई किया है, इलेक्टोरल्स जो हैं उनका ही अभी डाउनलोडिंग हो रही है, उसके अलावा डाउनलोडिंग नहीं हो रही है। अगर आपने रिसेंटली अप्लाई किया है तो यहाँ पर आप रेफरेंस नंबर देकर भी डाउनलोड कर सकते हो, आ, नहीं तो आपको E P I C number डाल दीजिए आप और अपना स्टेट यहाँ से कर लीजिए सेलेक्ट, आपका जो है सारा काम यहाँ से हो जाएगा। अगेन हम डैशबोर्ड पर चलते हैं थोड़ा सा, हाँ ये आ गया हमारा। उसके बाद यहाँ पर देखिए डाउनलोड का ऑप्शन यहाँ पे भी आ रहा है। आप आपको सर्च करना है इलेक्ट्रॉनिकल रोल अपना, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके पास पूरा आ जाएगा। मान लीजिए आपको के पास E P I C number नहीं है तो उस केस में आप नेम के अकॉर्डिंग भी सर्च कर सकते हो। एंड इस पर फिर आप पहचान पत्र पे क्लिक करेंगे और जैसे कि मैं अपना यहाँ पर डाल देता हूँ जो मेरा आईडी कार्ड का नंबर है one six zero one three one eight two, और अपना स्टेट में दे देता हूँ उत्तर प्रदेश। और उत्तर प्रदेश देने के बाद ई इसका जो कैप्चा है वो भर देता हूँ।
चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और यहाँ से हम सर्च पे क्लिक कर देते हैं। जैसे हम सर्च पे क्लिक करेंगे तो हमारा जो देखिए पूरा मेरा आ चुका है, मेरा एज आ गया है, डिस्ट्रिक्ट आ गया है और मेरा पोलिंग स्टेशन भी मुझे यहाँ पर पता चल गया है कि मेरा पोलिंग स्टेशन कहाँ पर है। तो यहाँ पर मैं जैसे व्यू डिटेल पे क्लिक करूँगा तो मेरे पास सारी चीज़ें आ जाएंगी। अगर आप आ, कुछ और इसमें चेंजेस करना चाहते हैं, इवन जो बीएलओ होते हैं उनका नंबर भी यहाँ पर हमें मिल जाता है और इसको हम सीधा सीधा प्रिंट भी कर सकते हैं। मान लीजिए आपके पास पर्ची नहीं आई, बहुत सारे दोस्त ऐसे होते हैं जिनका पर्ची नहीं पहुँचती, क्योंकि इलेक्शंस आने वाले हैं, कई सारे स्टेट्स में इलेक्शन है, तो आप ऐसे नेट से निकाल सकते हो अपनी मतदाता पर्ची भी। तो अभी यहाँ पर डेट अनाउंस नहीं हुआ है, इसलिए यहाँ पर कोई भी डेट लिख के नहीं आ रही है, ठीक है। तो ये आप यहाँ से अपनी वोटर इन्फॉर्मेशन निकाल सकते हो। इसके अलावा एक पोर्टल और है, यहाँ से भी आप अपना कर सकते हो, करेक्शन कर सकते हो। अगर आपने voter portal dot E C I dot G O V dot in, इस पर भी आपको रजिस्टर करना है। तो आप चाहो तो जैसे किसी की डेथ हो गई है तो आप उसकी voter id को यहाँ से डिस्ट्रॉय भी करा सकते हो, मतलब ख़त्म करा सकते हो। Replacements of the voter ID वो भी आप यहाँ पर करा सकते हो। तो यहाँ पर आपके पास कस्टमर केयर भी होता है, वो आपकी हेल्प यहाँ पर कर देता है। नहीं तो आप सिंपल अगर आपको यहाँ पर सर्च करना है तो आप यहाँ से भी सर्च कर सकते हो। जैसे कि मैं आपको एक बार करके दिखा देता हूँ। और ई वन सिक्स, तो यहाँ से आप सर्च कर सकते हो। तो यहाँ से भी आपका रिकॉर्ड वही आएगा जो आपने यहाँ से निकाला था। तो एक रिकॉर्ड मिल गया, ये हमारी पहचान यहाँ पर हो गई। तो ये इस तरह से आप डाउनलोड कर सकते हो। और जैसे मैंने बोला कि नवंबर के बाद, 2020 नवंबर के बाद जिन्होंने किया है उनको पूरा डाउनलोडिंग मिल रही है। तो उम्मीद करता हूँ आपकी क्वेरी जो है वो सॉल्व आउट हुई होगी। और अगर इससे रिलेटेड और भी कुछ पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट करके मेरे को बताइएगा। मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो में, तब तक अपना बहुत बहुत ध्यान रखिए।